वेल, ये किस्सा बड़ा मजेदार है। सन 2008 के अंदर warren buffett एक हेज फंड से शर्त लगाते हैं और बोलते हैं कि तुम जो मर्जी कर लो, तुम एस एंड पी 500 की रिटर्न्स को बीट नहीं कर सकते। अब यहां पर एक हेज फंड के साथ शर्त लग गई है कि वो जो मर्जी करे। एस एंड पी 500 क्या होता है, जैसे इंडिया के अंदर निफ्टी और सेंसेक्स होता है ना, हमारे इंडेक्स है इंडिया के अंदर, वैसे ही यूएस का एक इंडेक्स है जिसे हम एस एंड पी 500 कहते हैं। warren buffett ने बोला कि तुम एस एंड पी 500 की रिटर्न्स को बीट नहीं कर पाओगे। हेज फंड ने शर्त एक्सेप्ट कर ली। 9 सालों तक देखा गया कि किस तरीके से index funds ने परफॉर्म किया और किस तरीके से हेज फंड ने परफॉर्म किया, और रिजल्ट क्या आता है 9 साल के बाद कि warren buffett शर्त जीत जाते हैं। इंडेक्स फंड बहुत बुरी तरीके से आउट परफॉर्म करता है हेज फंड्स को, मतलब बहुत ज्यादा रिटर्न्स प्रोड्यूस करता है। ऐसा क्यों कर पाई है? इंडेक्स फंड होते क्या हैं? और आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ ना, इंडेक्स फंड से एक लेवल ऊपर की इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगा कि आप अपने पैसे को डाइवर्सिफाई भी कर पाओगे और आपका रिस्क भी बहुत कम हो जाएगा। और अगर आपको share market से एक्चुअल में वेल्दी बनना है ना, आपको राइट इन्वेस्टमेंट करके बनना है, तो आपको आज एक रास्ता पता लगने वाला है। सो स्टार्टिंग से शुरू करेंगे, एक एक करके सारे पॉइंट्स जो मैं आपको बताऊंगा, आपको ये समझ आएगा कि आपको किस तरीके से इन्वेस्टमेंट्स प्लान करनी है, वो भी आज से ही आप बेटर डिसीजंस ले पाएंगे। अब यहां पर कुछ सवाल आएंगे आपके मन में। एक तो ये index funds क्या होते हैं, हम यहाँ पर एस एंड पी 500 की बात करते हैं, ये warren buffett ने बोला ये है क्या चीज़, निफ्टी सेंसेक्स कुछ लोगों के लिए नया हो सकता है, तो मैं बहुत शॉर्ट में आपको बताना चाहूँगा क्योंकि इससे ना आपको कंसेप्ट की क्लैरिटी हो जाएगी। अब एग्जाम्पल के लिए आपको रिलायंस बहुत अच्छी कंपनी लगती है, आप मुकेश अंबानी जी के भी फैन हैं। अब आपको लगता है कि आज तो आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया, रिलायंस के शेयर्स खरीद लिए, अब आप चाहें तो आपको पता है आप रिलायंस के अंदर शेयर्स खरीद सकते हैं डायरेक्टली, आपको बस एक demat account चाहिए होता है। एग्जाम्पल आप fisdom पर जाकर अपना demat account खुलवा सकते हैं। वैसे तो वहां पर चार्जेस होते हैं अकाउंट ओपनिंग के, पर अगर आप हमारा प्रोमो कोड यूज करेंगे तो आपके अकाउंट ओपनिंग के कोई चार्ज नहीं लगेंगे। सो, सबसे पहले आपने समझा कि आपको एक demat account चाहिए, उसके थ्रू आप डायरेक्टली स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो आपने जाकर रिलायंस के शेयर्स खरीद लिए। अब एक वर्स्ट केस सिनेरियो ले लेते हैं कि मुकेश अंबानी जी के बाद रिलायंस अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता, कंपनी डूबने लगती है। भाई कंपनी डूबेगी तो कंपनी का share भी फ्री फॉल कर सकता है। अब अगर कंपनी का share गिर गया तो आपकी मान लेते हैं एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट रिलायंस के अंदर थी, इस इन्वेस्टमेंट का क्या होगा? आप बोलेंगे इन्वेस्टमेंट डूब जाएगी, डेफिनेटली ये इन्वेस्टमेंट डूब सकती है। अब ये एक बहुत बड़ा रिस्क है कि आपने एक सिंगल stock में पैसा लगाया, पर what if आपने index funds में पैसा लगाया होता। अब ये index funds क्या होते हैं, ये तो सवाल था ही हमारा, तो यहां पर मैं इसे क्लियर कर देता हूं। अब जब हम निफ्टी और सेंसेक्स की बात कर रहे थे तो हमारे एक्सचेंज, हमारे पास दो एक्सचेंज है, एक हमारे पास एनएसई है, एनएसई की टॉप 50 कंपनी से मिलकर बना है निफ्टी, और बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की टॉप 30 कंपनी से मिलकर बना है यहाँ पर सेंसेक्स। अब एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जो टॉप थर्टी कंपनीज है सेंसेक्स की, अगर आप निफ्टी की टॉप थर्टी कंपनीज देखोगे तो वो सेम है, सिर्फ एक ही डिफरेंस है कि निफ्टी के अंदर बीस और कंपनीज आ जाती हैं। तो यहाँ पर ट्वेंटी एक्स्ट्रा कंपनीज है सिर्फ सेंसेक्स से, और कोई फर्क नहीं है, दोनों की वैल्यू में फ़र्क है। और यहाँ पर ये एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर जो टॉप फिफ्टी कंपनीज हैं उनसे निफ्टी बना है, और top thirty companies Bombay stock exchange पर जो है उनसे सेंसेक्स बना है। तो हम सिंपली सेंसेक्स निफ्टी को देखते हैं और हमें पता लग जाता है बाजार ऊपर जा रहा है नीचे आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो कंपनीज है इनकी मार्केट कैप बहुत ज़्यादा है। तो ये कंसेप्ट क्लियर है। इसके बाद इनकी रिटर्न्स को mutual funds और जो हेज फंड है क्यों बीट नहीं कर पाते, इसका रीजन समझते हैं। यहाँ से रिलायंस में फ्री फॉल हो सकता है, रिलायंस गिर सकता है, तो निफ्टी का और सेंसेक्स का दोनों का पार्ट है रिलायंस। बट अगर रिलायंस ने बेकार परफॉर्म किया, रिलायंस की मार्केट कैप घटी, तो आपको ये भी मैं बता दूं निफ्टी से उसे बाहर निकाल दिया जाएगा, सेंसेक्स से उसे बाहर निकाल दिया जाएगा और उसकी जगह कोई और कंपनी ले लेगी। तो यहाँ पर ये चीज़ क्लियर है कि निफ्टी में एनएसई की टॉप फिफ्टी कंपनीज ही रहेंगी। अगर एक कंपनी ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया तो वो आउट हो जाएगी निफ्टी से। सिमिलरली अगर सेंसेक्स में आप देख रहे हो टॉप थर्टी कंपनीज की बात कर रहे हैं, कोई कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं करती, कोई कंपनी ऐसी है जो आप कह सकते हो कि दिवालिया निकल गया कंपनी का, कंपनी में कुछ बड़ा हो गया, ऐसा हादसा हो गया, जैसे कि किंगफिशर के साथ हुआ। सो किंगफिशर एयरलाइंस एक टाइम पे बहुत बड़ी एयरलाइंस थी, आपको पता है, पर अभी एयरलाइंस बिजनेस में ही वो नहीं है। तो यहाँ पर इसी तरीके से आप समझ सकते हो कि अगर कोई कंपनी ख़त्म हो जाती है, बर्बाद हो जाती है, तो निफ्टी और सेंसेक्स में नहीं रहेगी। तो इससे आपका फ़ायदा क्या होगा? अगर आपने निफ्टी पे पैसा लगाया तो आपको हो सकता है कुछ टाइम के लिए फर्क पड़े, but over the long term अगर आप देखेंगे, एक बड़े पीरियड को देखोगे, तो जो कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही थी वो आउट हो गई, और जो कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही थी सिर्फ उसी में आपका पैसा लगता रहा, तो आप तो इंडिया की टॉप कंपनीज में ही पैसा लगाओगे ना, अगर आप index funds को चूज करते हो। बट अब बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं जी index funds के लिए हम एक तरीके से म्यूचुअल फंड में investment कर रहे हैं, बट हम स्टॉक्स में investment करना प्रेफर करते हैं। तो यहाँ पर आपके लिए एक ऑप्शन आता है जिसे हम बोलते हैं E T F, exchange traded funds. अब जो ये एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स होते हैं ये बिल्कुल स्टॉक्स की तरह ही आपको दिखेंगे। जब आप किसी etf को खरीदते हो तो जैसे ही आप किसी stock को खरीदते हो, आपने रिलायंस का stock खरीदा, तो आपको जैसे stock आप एक्सचेंज से खरीद रहे हो वैसे ही आप etf एक्सचेंज से खरीदते हो। बट आप म्यूचुअल फंड किसी कंपनी से खरीदते हो, एग्जाम्पल आप एचडीएफसी से खरीद रहे हो या कोटक से खरीद रहे हो या आईसीआईसीआई से खरीद रहे हो, तो किसी आप फंड हाउस से आप म्यूचुअल फंड खरीदते हो। यहाँ पर आप etf डायरेक्टली एक्सचेंज पर खरीदते हो। तो यहाँ पर प्रोज भी हैं, कॉन्स भी हैं। अब प्रोज तो बहुत सारे आ जाते हैं कि भैया यहाँ पर बहुत ही कम आपको, आप कह सकते हो कि एक्सपेंस रेशियो जो है एक्टिव mutual funds में बहुत ज़्यादा होता है, index funds में कम होता है, etf में भी कंपैरेटिवली कम ही होता है। तो etf के अंदर कोई बहुत सिग्निफिकेंट फीस नहीं लगती, यहाँ पर आपके चार्जेस नहीं लग रहे, आपको बेफिजूल में एक्स्ट्रा पैसा नहीं देना। तो एक तो ये प्रो है यहाँ का। दूसरी चीज़, अगर हम प्रोज की बात कर रहे हैं तो जैसे आप स्टॉक्स को ट्रेड कर सकते हो, आप stock का प्राइस पूरे दिन देखते हो, ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाता रहता है। अगर कोई बड़ी मूवमेंट आएगी तो वो etf में भी दिखेगी आपको, क्योंकि etf किस तरीके से हो सकता है ये मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। इसके साथ साथ अगर आप सिर्फ mutual funds में पैसा लगाते हो तो आप इसकी एनएवी देखते हो। अब एनएवी पूरे दिन एक ही रहती है, दिन में सिर्फ एक बार चेंज होती है। बट स्टॉक्स के अंदर जैसे मूवमेंट पूरे दिन आती है, etf के अंदर भी मूवमेंट पूरे दिन आती है। अब etf के ऊपर एक वीडियो हमने पहले भी डिटेल में बनाया हुआ है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पर जाकर आप वो वीडियो देख सकते हो। अब आ जाते हैं इस वीडियो के मेन पर्पस के ऊपर। अब मैं यहाँ पर दो etf के एग्जाम्पल लेना चाहूंगा और जो एग्जाम्पल मैं लूंगा ना, इससे आपको डाइवर्सिफिकेशन समझ आ जाएगा। अब यहाँ पर रिकमेंडेशन नहीं है, पर डेफिनेटली ETFs के अंदर इन्वेस्ट करना कंपैरेटिवली सेफ होता है अगर आप डायरेक्टली किसी सिंगल stock के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पर एक आप etf देखिए, मोतीलाल नैस्डैक 100। अब ये मोतीलाल नैस्डैक 100 ये है क्या चीज़? देखिए, आप सिंपली इस etf को सर्च कर सकते हो fisdom के ऊपर भी। अब fisdom का 15 से ज़्यादा बैंक्स के साथ टाई अप है जो लीडिंग बैंक्स हैं इंडिया के, और ये एक ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म भी है। अब यहाँ पर जाके जब आप सर्च करते हो मोतीलाल नैस्डैक 100, आपको दिखेगा इसका प्राइस है नाइन्टी फाइव रुपीज़। आप चाहें तो एक etf भी खरीद सकते हो। इसका मतलब क्या है, अगर आप सिर्फ एक etf खरीदना चाहते हो तो सिर्फ नाइन्टी फाइव रुपीज़ में आपने एक etf खरीद लिया। इतना आसान है etf को खरीदना। अब यहाँ पर एक खरीदने से क्या होगा, अब एक से क्या फ़ायदा है? एक से कोई फ़ायदा नहीं है। मतलब क्या है कि आपको अपना गोल सेट करना पड़ेगा, आपको एक्चुअल में रिटर्न्स कितनी चाहिए उसके हिसाब से आपकी investment है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, etf का जो भी वैल्यू है मिनिमम आप चाहें तो एक, जैसे आप एक share खरीदते हो आप एक etf भी खरीद सकते हो। सिमिलरली एक और एग्जांपल मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, S B I ETF Nifty 50, ये 170 का है। अब मैंने यहाँ पर दो एग्जाम्पल क्यों लिए हैं? नैस्डैक 100 का मतलब क्या है? नैस्डैक क्या हमारे इंडिया का इंडेक्स है? नहीं, ये तो यूएस का इंडेक्स है। और आप बोलेंगे सर नैस्डैक में तो वो कंपनीज आती हैं जो टेक्नोलॉजी कंपनीज हैं, जैसे कि आप एप्पल की बात करते हैं, अमेजॉन की बात करते हैं, अल्फाबेट मतलब गूगल, Facebook जैसी कंपनीज नैस्डैक के अंदर आती हैं। अब आपने नैस्डैक 100 के अंदर जब investment किया तो आपने 100 कंपनीज जो यूएस के अंदर लीडिंग कंपनीज हैं, आईटी के अंदर आती हैं, उनमें आपने अपनी investment को डाल दिया। अब मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में जो ये आईटी कंपनीज है बहुत अच्छा करेंगी, मुझे पर्सनली लगता है, आपको भी हो सकता है सेम लगता हो। तो आपने क्या किया, पहली बात तो अपनी investment को डाइवर्सिफाई करने के लिए पैसे को सिर्फ इंडियन स्टॉक्स के अंदर नहीं लगाया, आपने यूएस के स्टॉक्स के अंदर लगाया। यहाँ पर आपको दो तरीके से बेनिफिट होता है, कंपनीज ग्रो करेंगी उसका तो बेनिफिट होगा ही। देखो अभी आपने रिसेंटली देखा ही है कि हमारा आईएनआर काफ़ी डिप्रिशिएट कर रहा है। ओवर द ईयर्स हमने देखा है कि आईएनआर डिप्रिशिएट करता है। अगर आईएनआर डिप्रिशिएट करेगा तो भी आपको एक और फायदा होगा, क्योंकि आपने यूएस स्टॉक्स के अंदर investment करी हुई है। सिर्फ नाइन्टी फाइव रुपीज़ से आपने क्या किया, यूएस की टॉप हंड्रेड कंपनीज में investment कर दी। आपके हो सकता है आपको लगे एक etf की वैल्यू बहुत कम है, इसका मतलब क्या है कि अगर आपके पास investment ज़्यादा है तो अब आपके पास मान लीजिए एक लाख रुपए है, तो आप एक लाख को डिवाइड कर दीजिए 95 से, आपको पता लग जाएगा आपके पास नंबर ऑफ etf कितने आएंगे अगर आप एक लाख रुपए का etf खरीदना चाहते हैं। एक लाख रुपए एग्जाम्पल है, मैंने बोला 95 से भी शुरुआत हो सकती है, आप चाहें तो दो etf खरीद सकते हैं, पांच खरीद सकते हैं, दस खरीद सकते हैं। इसका फायदा क्या होगा, फायदा समझना जरूरी है। दूसरी चीज, हम यहाँ पर एसबीआई का etf ले रहे हैं, निफ्टी फिफ्टी। सिंपली निफ्टी फिफ्टी का मतलब क्या हो गया, इंडिया की टॉप पचास कंपनीज। मुझे इंडिया की टॉप पचास कंपनीज में पैसा लगाना है, मेरे पास सिर्फ एक सौ सत्तर रुपये हैं, मैं सिर्फ एक सौ सत्तर रुपये में इंडिया की टॉप पचास कंपनीज में पैसा लगा सकता हूँ। मुझे रिलायंस का share खरीदने की जरूरत नहीं है। मुझे यहाँ पर इंडिया की पचास कंपनीज में investment मेरी डाइवर्सिफाई हो रही है अगर मैं सिर्फ एक etf खरीदता हूँ यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर आपको क्या बताना चाहता हूँ, पहली बात तो सिर्फ 95 और 170 आपने इन्वेस्ट करके दो etf खरीदे, आपने नैस्डैक के हिसाब से यूएस की टॉप हंड्रेड आईटी कंपनीज में पैसा लगा दिया, इंडिया की टॉप पचास कंपनीज में पैसा लगा दिया एक सौ सत्तर रुपये इन्वेस्ट करके। दैट इज इट। अब क्या करना है, अगर आप इस तरीके से investment कर रहे हो तो टू सिक्सटी फाइव रुपीज़ में आपके दो etf आ गए। अब डिपेंड करता है आप कितने etf मंथली आप खरीदना चाहते हो। अभी एग्जाम्पल इसी तरीके से ले रहे हैं, अगर आपने दस etf भी खरीदे, दस भी खरीदे, मतलब ईच, ईच वन टेन, तो अगर इसके दस खरीदे, इसके दस खरीदे, दोनों की investment आपकी टू सिक्सटी फाइव हो गई, तो आपकी टोटल investment हो गई सिर्फ छब्बीस सौ पचास रुपये की। आप अपनी मंथली इनकम के हिसाब से देखिए, मैं ऐसा बोलता हूं कि आपको अपनी मंथली इनकम का एटलीस्ट टेन परसेंट तो इन्वेस्ट करना ही चाहिए। अगर आप पचास हज़ार कमा रहे हो तो आपको पाँच हज़ार रुपये तो इन्वेस्ट करना ही चाहिए। अब चॉइस आपकी है कि उसे आप कहाँ कीजिए। ETF can be a good option, और यहाँ पर कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपनी एनालिसिस के बाद ही investment कीजिएगा। बट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अगर आप पाँच हज़ार रुपये भी हर महीने निकाल लेते हैं, कोई इंसान कहेगा मैं थोड़ा ज़्यादा कमाता हूँ, मैं दस हज़ार रुपये महीना इन्वेस्ट कर सकता हूँ, तो आपका इससे होगा क्या, ये पाँच हज़ार दस हज़ार आप क्या कीजिए, आप सिंपली एस आई पी शुरू कीजिए। और यहाँ पर हम म्यूचुअल फंड के अंदर एस आई पी नहीं कह रहे, नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन परसेंट लोग क्या बोलेंगे, सिर्फ mutual funds में जाके investment कर दो। आपको अगेन जैसे हम डाइवर्सिफिकेशन की बात करते हैं, आप etf को भी चूज कर सकते हो। It is as good as index funds, और बाकी के एक्टिव mutual funds से तो बेटर हो जाता है जब आप etf में investment करते हो। तो आप क्या कर रहे हो, आप पाँच हज़ार दस हज़ार जो भी आपके हिसाब से, मैं तो कहता हूँ जी टेन परसेंट करो, अगर आप टेन परसेंट नहीं कर पाते तो कोई भी एक अमाउंट, चाहे वो दो हज़ार ही क्यों ना हो, वो पाँच सौ रुपये महीना क्यों ना हो, investment की आदत डालो, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इससे होगा क्या, अब यहाँ पर हमने दस हजार रुपए महीने का एग्जाम्पल लिया है। ये एग्जाम्पल आप चेंज भी कर सकते हो। यहाँ पर हम एस I P calculator पर आ चुके हैं। आप गूगल पे लिखेंगे एस I P calculator, आपके पास कैलकुलेटर्स आ जाएंगे। अब यहाँ पर आप देखिए, अगर आप दस हजार रुपए महीने की बात करते हो, पंद्रह परसेंट की एनुअल रिटर्न्स, सालाना रिटर्न पंद्रह परसेंट की। अगर आप निफ्टी को देखो तो पिछले कुछ सालों के अंदर निफ्टी की क्यूमुलेटिव रिटर्न्स पंद्रह परसेंट से ज़्यादा है। नैस्डैक में हो सकता है आपको ज़्यादा भी मिल सकती है। अब अगर आपको ज़्यादा रिटर्न्स भी मिल सकती हैं तो आप चेंज करके यहाँ पे चेक कर सकते हो कि एक परसेंट से भी कितना फ़र्क पड़ेगा, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। पर पंद्रह परसेंट के हिसाब से पच्चीस सालों में ये दस दस हज़ार रुपये जोड़ते आप जा रहे हो ना जो महीने के, ये बन जाएगा आपका पच्चीस साल में एक करोड़ रुपए से ज़्यादा। एक करोड़ से ज़्यादा आपके पास कॉर्पस होगा अगर आपने हर महीने investment करने की आदत डाली तो। अब यहाँ पर अगर आप सिर्फ नंबर ऑफ ईयर्स बढ़ाएं, यहाँ पर देखिए नीचे बहुत अच्छा यहाँ पे एक आपके लिए एग्जाम्पल है कि अगर आप अलग-अलग ड्यूरेशन में देखें, वही दस हज़ार रुपये आप हर महीने इन्वेस्ट करते जा रहे हैं। हम ये बात नहीं कर रहे कि अगले पाँच साल में, दस साल में आप और ज़्यादा कमा पाएंगे, आप और ज़्यादा इन्वेस्ट कर पाएंगे। हम सिंपली बात कर रहे हैं कि अगर आप एक आदत डालते हैं investment करने की और वो अमाउंट सेम भी रखते हैं, फिर भी आपका पच्चीस साल में एक करोड़ बनेगा। आपका हो सकता है पाँच साल में, सिर्फ आप पाँच साल का अगर आप ड्यूरेशन लें तो वो साढ़े सात लाख ही बने, पर वो तीस साल के अंदर वन पॉइंट एट करोड़ हो जाएगा और पैंतीस साल के अंदर तीन करोड़ रुपए हो जाएगा। तो जैसे जैसे आप टाइम बढ़ाएंगे वैसे वैसे आपका जो कॉर्पस है वो बढ़ता चला जाएगा। And this is the power of compounding. और ETF is a very good option. अब यहाँ पर मैं जैसे रिटर्न्स की बात कर रहा था, अगर आपका एक परसेंट भी रिटर्न चेंज होता है, ओनली वन परसेंट, मैंने पंद्रह का सोलह किया है तो यहाँ पर आपका बीस लाख रुपए बढ़ गया, वन पॉइंट थ्री करोड़ हो गया। अगर मैं इसे अट्ठारह कर दूंगा तो गेम ही चेंज हो जाएगी। आप देखिए अट्ठारह करते ही ये दो करोड़ के आसपास आ जाएगा। सो ऑलमोस्ट पैसा डबल हो गया अगर सिर्फ तीन परसेंट रिटर्न आपको ज़्यादा मिल जाती है। अब देखिए, हम कुछ भी ऐसी बात नहीं करेंगे जो हो नहीं सकता। अठारह परसेंट के रिटर्न्स भी आपको, आप डायरेक्टली स्टॉक्स पिक करेंगे ज़्यादा भी मिल सकती है, बट अगेन जो इंडेक्स है वो सेफ ऑप्शन है। अब यही बात warren buffett ने अपने सारे ट्रस्टीज को एडवाइस की हुई है कि अगर तुम्हें ये जानना हो ना पैसा कैसे ग्रो करना है मेरे जाने के बाद, तो आप दस परसेंट पैसा शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट बॉन्ड्स में लगा दो और नाइन्टी परसेंट पैसा index funds में लगा दो। अब आप चाहें तो index funds में इन्वेस्ट कर सकते हैं mutual funds के थ्रू। जो आपने एक तरीका समझा ही है कि mutual funds, अब आपने सुना है ना म्यूचुअल फंड सही है,
रिटायरमेंट प्लानिंग के लिए म्यूचुअल फंड सही है, एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ।
ये तो इमोशनल हो गया यार। आजा खेलते हैं। चल खेलते हैं।
अब इसमें और ज़्यादा क्या सही है, index funds. तो आप सिंपली इंडेक्स mutual funds में पैसा लगा सकते हो। दूसरा आप क्या कर सकते हो, आप etf में भी पैसा लगा सकते हो।
और आपको दोनों से बेनिफिट क्या हो रहा है, आपका पैसा इंडेक्स में लग रहा है और इंडेक्स में लग रहा है तो रिस्क कम है। पैसा ग्रो कैसे होगा वो आपने समझ लिया कि कंपाउंडिंग की पावर क्या है और कंपाउंडिंग किस तरीके से आपको लॉन्ग टर्म में wealth क्रिएट करके देती है। फाइनली अगर आप रेगुलरली ट्रेडिंग करते हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि fisdom के ऊपर आपको मिलेगा फ्रीडम प्लान। फ्रीडम प्लान आप चाहे दो महीने के लिए ले सकते हैं, छः महीने के लिए ले सकते हैं, साल भर के लिए ले सकते हैं। इस प्लान को एक बार लेने के बाद आपको कोई भी ब्रोकरेज पे नहीं करनी पड़ेगी। तो जो लोग रेगुलरली ट्रेडिंग करते हैं उन लोगों को एक बहुत बड़ा अमाउंट देना पड़ता है ब्रोकरेज के लिए, जो कि fisdom पे आपको नहीं लगेगा अगर आपने इनका फ्रीडम प्लान ले लिया तो। सो fisdom को जाके ज़रूर चेकआउट कीजिए। इस पर आपको बहुत सारी चीज़ें एक ही जगह पर मिल रही हैं। अगर आपको आईपीओ के लिए इन्वेस्ट करना है तो आप व्हाट्सएप के थ्रू भी कर सकते हो, इनकी ऐप के थ्रू भी कर सकते हो, mutual funds में इन्वेस्टमेंट करना है, यहाँ पर आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको ये सजेस्ट करेगा कि आपको कौन से mutual funds में पैसा लगाना है। अगर आप इंडेक्स के अलावा भी अपनी और इन्वेस्टमेंट्स को डाइवर्सिफाई करना चाहते हो, किस तरीके से कर सकते हो, बॉन्ड्स में पैसा लगाना है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। अगर आपको यहाँ पर नेशनल पेंशन स्कीम में पैसा लगाना है वो भी आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। इनफैक्ट अगर आप चाहें कि हम आपके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएं नेशनल पेंशन स्कीम के लिए, तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, उसके ऊपर भी हम वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। So do check out Fisdom, link description comment box में है। और यहाँ पर अगर आप हमारा प्रोमो कोड यूज़ करते हैं तो आपको अकाउंट ओपनिंग का कोई चार्ज नहीं देना। म्यूचुअल फंड में वैसे भी यहाँ पर अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो कोई चार्ज नहीं लगता है। So I will see you in the next video. Video आपको कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अपना प्यार देने के लिए लाइक कर दीजिए, Facebook पर वीडियो देख रहे हैं फॉलो कीजिए, YouTube पर देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। I will see you in the next video. Till that time you go self made.